Hello everyone, welcome to Raj Malhotra IAS Institute. Before we start this video, let me tell you something about a very famous quote from Abraham Lincoln. Abraham Lincoln said that, चलो हिंदी में बता देता हूँ। अब्राहम लिंकन ने बोला था कि अगर आप मुझे एक कुल्हाड़ी दे के बोलेंगे कि अब्राहम साहब ये छः ये पेड़ काट दीजिए, तो उस पेड़ को काटने से पहले पाँच घंटे मैं अपनी कुल्हाड़ी को शार्पन करूँगा और एक घंटे में उस पेड़ को काट दूंगा क्योंकि मेरी कुल्हाड़ी बहुत शार्प हो चुकी होगी। इस कोट के थ्रू ना अब्राहम लिंकन ने पेड़ काटना था ना अपने पेड़ कटवाना था। अब्राहम लिंकन ने इस कोट के थ्रू प्लानिंग को एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेटस दिया है। ये जो प्लानिंग है, it is not just important in life of some great people but also common people. Her cheese planning से ही चलती है। आपका घर, मेरा घर, हम सब का जो जीवन है वो प्लानिंग से ही चल रहा है। ये जो examination है पंजाब पब्लिक, ये पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन का जो Punjab Civil Services का examination जिसका नोटिफिकेशन कल ही आया है, इसको भी क्रैक करने के लिए एक बहुत ही डेडिकेटेड प्लानिंग की ज़रूरत है। और डेडिकेटेड प्लानिंग तब तक नहीं चालू होती जब तक आप उस परीक्षा को अच्छे से समझ नहीं लेते। और उस परीक्षा को अच्छे से समझने के लिए आपको जो previous year questions आए हैं Punjab Civil Services के अंदर या उसके examination के अंदर, उनको समझना और उनको परखना बहुत ज़रूरी है। सो, इस वीडियो में आज हम जो चीज़ डिस्कस कर रहे हैं, it is the year wise analysis of the Punjab PCS examination. Alright, so we are going to talk about the year wise analysis of Punjab PCS examination. So this is the first thing first, ये पहली ऐसी चीज़ है जो आपको करनी चाहिए। So we here at Raj Malhotra believe that students who are about to enter into this examination phase, they should be equipped with proper planning and everything. So year wise analysis करेंगे हम Punjab PCS examination का। चलिए आगे चलते हैं। Alright, now if you pay attention, सबसे पहला जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, it is the questions related from the science and technology segment. Alright, we are going to discuss the questions that have been asked from the science and technology segment. Science and technology अगर हम देखें तो 2012 के मुकाबले 2018 आते आते there is a decrease in the number of questions that are coming from science and technology segment. लेकिन ऐसा नहीं है कि ये जो ट्रेंड है ये वापस से रिवाइव नहीं हो सकता। ये ट्रेंड वापस से रिवाइव भी हो सकता है। हो सकता है कि 2020 का जो पेपर है उसमें ये वापस से ऊपर शूट कर जाए। लेकिन एक चीज़ बहुत ही प्रोमिनेंट यहाँ देखने को मिलती है कि 100 में से किसी साल 28 तो किसी साल 14 तो किसी साल 12 और पिछले साल 15, यानी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जो क्वेश्चंस हैं वो अप्रोक्सीमेटली 15 से 28% के बीच में लाई करते हैं Punjab civil services prelims examination में।
इसका मतलब है कि जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है, very important component for the Punjab Civil Services examination. Alright, component. ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस जनरली यूपीएससी इतना नहीं पूछती, लेकिन जो स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशंस होते हैं वो बहुत ही डिटेल में, नॉट बहुत डिटेल में बट बहुत ज़्यादा मात्रा में साइंस एंड टेक्नोलॉजी से क्वेश्चंस पुटअप करती है। इसलिए ये सेगमेंट आपको बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करना है। Alright, so let's go ahead and do the analysis of the questions that have come in the science and technology segment. पहली चीज़ जो मैंने पिछले तीन साल के पेपर को ऑब्जर्व करके, इनफैक्ट चार साल या चार साल नहीं मतलब चार पिछले चार पेपर्स को ऑब्जर्व करके जो चीज़ आइडेंटिफाई करी है वो ये करी है कि इस सेगमेंट में सारे के सारे क्वेश्चन लगभग फैक्चुअल हैं। फैक्चुअल मतलब फैक्ट है, उसमें ज़्यादा कोई एनालिसिस नहीं, ज़्यादा कोई आप सोच विचार नहीं कर सकते। जो फैक्ट है वो है, आपको पता है तो पता है, आपको नहीं पता है तो नहीं पता, सिंपल सी बात है। सो फैक्चुअल क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से सारे, करंट से बहुत कम क्वेश्चन देखने को मिले। सो मोस्टली द क्वेश्चंस जो यहाँ पूछे गए हैं वो स्टैटिक सेगमेंट से पूछे हुए सवाल हैं। हाई स्कूल लेवल स्टैंडर्ड है सवाल का, यानी कि छठी से दसवीं क्लास के जो एनसीईआरटी किताब हैं लगभग सब कुछ यहाँ से ही पूछा जा रहा है आपके पेपर में। ज़्यादा हाई फाई किताबें आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, और क्योंकि जो छठी से दसवीं हाई स्कूल लेवल स्टैंडर्ड है तो जो किताबें आपको इस सेगमेंट के लिए रेफर करनी है वो बन जाती हैं एनसीईआरटीज। ठीक है, लेट्स गो अहेड। जो सेकंड सेगमेंट मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, जो सेकंड सेक्शन आपके साथ डिस्कस करूँगा वो है इंडियन हिस्ट्री। इसमें दो चीज़ें इन्वॉल्व हो जाती हैं, it is you can say modern history and second is ancient history, medieval history और culture. Alright, so these are the segments here. So this is modern history and uh, ancient, medieval and culture. ये बहुत ही कंसिस्टेंट सेक्शन रहता है। 2012 में 18 सवाल थे, 2014 में 14 सवाल थे, 2015 में 15 सवाल थे, 2018 में 12 सवाल थे। यानी कि 12 से 18% सवाल आपके इंडियन हिस्ट्री से आते हैं। ऑलराइट, यानी it is also again a very important section that you can not skip और मिस टू स्किप। ऑलराइट, एनालिसिस करते हैं। जो ये सवाल आते हैं आपके इंडियन हिस्ट्री में, आप बहुत ही बैलेंस सवाल आते हैं। सपोज करो अगर 18 सवाल हैं तो ऐसा होगा कि 10 आपके मॉडर्न हिस्ट्री से हो जाएंगे, तो 8 एंशिएंट, मिडिएवल एंड कल्चर से हो जाएंगे। 9 अगर आपके एंशिएंट हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री से हैं तो अराउंड 9 सवाल आपके एंशिएंट, मिडिएवल एंड कल्चर से हो जाएगा। यानी कि बहुत ही बैलेंस्ड बंटवारा होता है between these two sections of Indian history. लगभग सारे क्वेश्चन स्टैटिक है। हिस्ट्री अपने आप में एक स्टैटिक सब्जेक्ट है, ज़्यादा डायनेमिक है नहीं, तो सारे के सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं। ज़्यादा एनालिटिकल अप्रोच लगाने का इसमें कोई आपको स्कोप, स्कोप नहीं मिलता।
Alright, apart from that एक और चीज़ देखने को मिला है कि जो क्वेश्चंस हैं they are of moderate level, आसान नहीं आते, मॉडरेट लेवल है। लेकिन जो एएमसी है एंशिएंट मिडिवल एंड कल्चर वो कंपेरेटिवली थोड़ा सा ईजी है, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री के सवाल मॉडरेट लेवल के आते हैं। यहाँ पे जो राज सर की एक्सपर्टाइज है वो बहुत ही सुपर्ब तरीके से बच्चों को हेल्प करती है इन क्लियरिंग दिस एग्जाम। लेकिन मॉडर्न हिस्ट्री मॉडरेट है, ancient medieval and culture relatively easier है। Alright, so this is the analysis of Indian history. लेकिन एक चीज़ क्लियर है कि बारह से अठारह प्रतिशत सवाल आपके इस साल यानी कि 2020 में भी इंडियन हिस्ट्री से आएंगे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। आगे चलने से पहले अगर मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा सोर्सेज के बारे में बता दूँ तो क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री का जो क्वेश्चंस हैं वो मॉडरेट लेवल के होते हैं, इसलिए राज सर के नोट्स या फिर आप स्पेक्ट्रम की किताब रेफर कर सकते हैं। क्या तो राज सर के नोट्स, राज सर के नोट्स रिप्लेस कर देते हैं बाकी सारे सोर्सेज को, नहीं तो अगर आप किताब पढ़ना चाहते हैं तो Spectrum is also a welcome read for modern history. Ancient medieval and culture NCERT level से ही आता है, that you can easily cover. Six, seventh, eighth NCERT and twelfth NCERT and eleventh class fine arts, that is sufficient, everything can be tackled. अब बात करेंगे इकॉनमी की। इकॉनमी एक बहुत ही हाई फ्लक्चुएशन पे, पेपर है, हाई फ्लक्चुएशंस दिखाता है अपने प्रेजेंस के अंदर, पेपर के अंदर। कभी बहुत ज़्यादा सवाल आ जाएंगे, जैसे आप 2012 देखिए, 2012 में 22 सवाल आपके पूछे गए हैं इकॉनमी से। वहीं 2011 में लगभग 50% का डाउनफॉल आ गया, सिर्फ 11 सवाल पूछे 2014 में। 2015 में तो बिल्कुल किल्लत हो आ गई थी इकोनॉमी के सवाल में, सिर्फ 3 सवाल पूछे गए हैं। और 2018 में सिर्फ 8 सवाल पूछे गए हैं इकोनॉमी सेक्शन से, यानी it fluctuate somewhere between 3 to 22%। लेकिन इकोनॉमी को आप हल्के में मत आंकिए, क्योंकि जो आपके करंट के क्वेश्चंस हैं उसमें इकोनॉमी का पोर्शन बहुत ज़्यादा होता है। Economic policies, schemes, alright, budget, economic survey, वो बाय डिफ़ॉल्ट इकोनॉमी को वापस से कहाँ ले आते हैं, 10 से 12 और 10 से 15% वाले ब्रैकेट में। So even economy is very important, क्योंकि अनसर्टेनिटी है इस पेपर के साथ। 22 सवाल 2012 में और आठ तीन सवाल 2015 में अपने आप एक चीज़ शो करता है कि इकोनॉमी में फ्लक्चुएशंस हैं, लेकिन ये फ्लक्चुएशंस मॉडरेट आउट हो जाती हैं जब हम करंट को इसके साथ एसोसिएट करते हैं Punjab Civil Services के पेपर में। सो, अभी तक जो हमने देखा, साइंस एंड टेक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, इंडियन हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, and economy is also significantly a very important topic. Analysis करें तो इकोनॉमी के सवालों में एक चीज़ बहुत ही स्टार्किंगली कॉन्ट्रास्ट है विद द प्रीवियस सेक्शन कि जो सवाल हैं वो मोस्टली करंट नेचर के आते हैं। Apart from this, economy section में बहुत सारे पंजाब रिलेटेड सवाल भी पूछे जाते हैं, क्योंकि पंजाब इकोनॉमिक सर्वे और पंजाब बजट दोनों आपको पढ़ना पड़ता है। इकोनॉमी के सवाल में एक चीज़ देख, इकोनॉमी के सवालों में भी एक चीज़ देखी गई है कि यहाँ पे तीनों लेवल के सवाल पूछे जाते हैं। सिंपल भी पूछेंगे आपसे, मॉडरेट भी पूछेंगे और डिफिकल्ट भी पूछेंगे, लेकिन सिंपल का जो सेगमेंट है या सिंपल के जो क्वांटिटी है सवालों की वो ज़्यादा होती है। अपार्ट फ्रॉम दिस, जो क्वेश्चंस हैं, हार्डली मैंने कोई माइक्रो इकोनॉमी से क्वेश्चन देखा है। Mostly the questions, almost all questions are from the macro economic sections. और इकोनॉमी में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिली कि जो इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस हैं उनके ऊपर भी एक्सप्लिसिट सवाल देखे गए हैं। इस वजह से इकोनॉमी अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट बन जाता है। अब बात करेंगे इंडियन पॉलिटी। इंडियन पॉलिटी काफ़ी कंसिस्टेंट रहा है। 2012 में 10% सवाल इंडियन पॉलिटी से आए, 2014 में 11% आए, 2015 में 11% आए और 2018 में 9% आए। तो almost it is on a very similar footing in terms of the number of questions, 10%। लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, 10% है, लेकिन स्कोरिंग है। सिंपल सवाल आते हैं मोस्टली इंडियन पॉलिटी से। फैक्चुअल चीज़ें हैं, थोड़ा बहुत दिमाग लगाओ तो जो फैक्चुअल है उसमें भी एनालिटिकल रीजनिंग लगा सकते हैं आप। लेकिन इंडियन पॉलिटी को सप्लीमेंट करने के लिए एक और अलग सेगमेंट है और वो है पॉलिटिकल थिंकर्स। पॉलिटिकल थिंकर्स का एक सेपरेट सेगमेंट है, इस वजह से जो इंडियन पॉलिटी है उसको सिर्फ 10% का शेयर मिला है। अगर मैं वो वाला सेक्शन भी इसमें ऐड कर दूँ पॉलिटिकल थिंकर्स, जो हम आगे एक सेपरेट थिंक सेक्शन की तरह डिस्कस करेंगे, तो इंडियन पॉलिटी के सेगमेंट में भी अराउंड 17 से 18% सवाल आ जाएंगे, जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन लेट्स ब्रेक इट अपार्ट, हमने ब्रेक कर दिया है, पॉलिटिकल थिंकर्स को दूसरा नाम, दूसरा सेक्शन बना दिया और इंडियन पॉलिटी को एक सेपरेट सेक्शन बना दिया। ऑलराइट, एनालिसिस देख लेते हैं एक बार। नंबर ऑफ क्वेश्चंस इस सेगमेंट के अंदर फेयरली कंसिस्टेंट रहते हैं। मैंने आपको बताया कि 9 से 10 से 11 क्वेश्चंस आ रहे हैं यहाँ पे, सिंपल क्वेश्चंस होते हैं। ऑलराइट, अपार्ट फ्रॉम दिस जो क्वेश्चंस हैं वो मोस्टली स्टैटिक होते हैं, हार्डली थोड़े बहुत आपको करंट मिल जाएंगे, बट मोस्टली स्टैटिक हैं। अनुज सर की क्लासेस और Laxmikant, I think they are the sufficient sources, उसके अलावा आपको कुछ नहीं पढ़ना। अगर मैं पॉलिटी के सेक्शन को कॉन्स्टिट्यूशन और गवर्नमेंट में ब्रेक करूं, पार्लियामेंट, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी में ब्रेक करूं, तो कॉन्स्टिट्यूशन का सेगमेंट थोड़ा सा लाइट लेस वेटेज रखता है PCS examination में। Working of the government in the form of parliament, executive and legislature, as well as constitutional and नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल जो बॉडीज़ हैं उनके ऊपर सवाल काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। करंट अफेयर्स भी मोस्टली नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल डायमेंशन से ही पूछे जाते हैं। So this is the basic observation about the polity section of PCS paper. आगे चलें, ज्योग्राफी की बात करें। ज्योग्राफी बहुत ही फ्लक्चुएशन देने वाला सब्जेक्ट है। 2012 में जहां ज्योग्राफी में सात सवाल आए थे, वहीं पे 2014 में 12 और 2015 में सात के डबल, that is almost तेरह सवाल पूछे गए हैं। किसके अंदर? Punjab Civil Services examination के अंदर। 2018 का जो हाल फिलहाल जो पेपर कंप्लीट हुआ है उसमें सिर्फ सात सवाल थे। तो ज्योग्राफी देखा जाए तो सात से तेरह प्रतिशत है, यानी ज्योग्राफी का कहीं ना कहीं पे थोड़ा सा रुझान कम है और you can say it is slightly less asked as compared to the other sections like economy or you can say uh, जो history for that matter. तो क्या ऑब्जर्वेशन रही मेरी ज्योग्राफी के बारे में, मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं। ये जो क्वेश्चंस हैं ज्योग्राफी के काफ़ी सिंपल क्वेश्चंस हैं, बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं पूछते। यहाँ पे फिजिकल ज्योग्राफी यानी कि जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी थोड़ा कम पूछा जाता है। रेदर यहाँ पे जो फोकस है वो ये देखा गया है कि हाल फिलहाल में जो फोकस है वो human geography, tribes, resources, minerals उसके ऊपर ज़्यादा पूछा जा रहा है। Power plants, nuclear installations, important places के ऊपर ज़्यादा सवाल पूछे जा रहे हैं rather than the physical geography और the conventional geography that is geomorphology, climatology and oceanography. Questions यहाँ पे सिंपल हैं और अगर सोर्सेज की बात करें तो ग्यारहवीं और बारहवीं की जो एनसीईआरटी है, अगर आप उतना कर लेते हैं मेरे हिसाब से मोर देन सफिशिएंट रहेगा आपकी ज्योग्राफी प्रिपरेशन के लिए। आगे चलते हैं world history. World history again under ten percent questions आते हैं, लेस देन टेन क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट बन जाता है। छः क्वेश्चन मतलब सीधा बारह नंबर, सात क्वेश्चन मतलब सीधा चौदह नंबर। यहाँ पे तीन तीन क्वेश्चन, मतलब एक चीज़ तो देखा गया कि वर्ल्ड हिस्ट्री हर साल पूछा जरूर जाता है। So it is a necessary component, हर साल पूछा जरूर जाता है। और वापस एक ट्रेंड देखा जाए तो उठ रहा है कि 2018 में छः क्वेश्चन पूछे हैं, तो हो सकता है 2020 में वही ट्रेंड मेंटेन रहे, छः सात क्वेश्चंस आ जाएं जो अपने आप में मेक एंड ब्रेक का काम करेंगे। अगर एनालिसिस करें तो क्वेश्चंस को मैंने देखा तो क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इवेंट्स के ऊपर या फिर पर्सनैलिटीज़ के ऊपर फोकस कर रहे थे, और क्योंकि इवेंट्स और पर्सनैलिटीज़ के ऊपर क्वेश्चंस है, जो क्वेश्चंस पर्सनैलिटीज़ के ऊपर है वो थोड़ा सा मॉडरेट लेवल पे आ जाएगा डिफिकल्टी के अंदर, मीडियम लेवल पे डिफिकल्टी पे आ जाएगा, क्योंकि बहुत सारी पर्सनैलिटीज़ हैं, हर पर्सनैलिटी के बारे में जानना अपने आप में डिफिकल्ट है। लेकिन जो इवेंट बेस्ड क्वेश्चन है वो थोड़े से सिंपल क्वेश्चंस हैं। ऑलराइट, और जो जैसा राज सर से मैंने डिस्कस किया है, राज सर से जो मुझे पता चला, जो मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कन्वे करना चाहता हूँ, ये जो क्वेश्चंस हैं आपके वर्ल्ड हिस्ट्री के अंदर, ये बहुत ही एंटिसिपेटेड एरिया से आते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल राज सर ने बताया कि जो आपका अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है, American war of independence is a very anticipated area जहाँ से वर्ल्ड हिस्ट्री के सवाल पक्का आएंगे। सो बाय this way जो आपका वर्ल्ड हिस्ट्री है वो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होने के साथ साथ बहुत इजीली डिकोड हो जाता है, क्योंकि अगर कोई एक्सपर्ट बंदे से आप पढ़ते हो या किसी एक्सपर्ट की आप सलाह लेते हो तो वो आपको पहले ही बता देगा कि ये एरियाज इंपॉर्टेंट है, इनको रीड कर लीजिए, सो प्रोबेबिलिटी यहाँ से सवाल आने की ज़्यादा है, so that you score good marks. आगे चलते हैं पंजाब जी के। पंजाब जी के फेयरली इम्पोर्टेंट सेगमेंट है, क्योंकि यहाँ पे देखा गया है कि 17 से लेकर 10 सवाल तक यहाँ पूछे गए हैं। सिर्फ 2014 एक एक्सेप्शन है जहाँ पे सिर्फ 7 सवाल पूछे थे, लेकिन फिर भी हर साल ये 10 से ज़्यादा सवाल पूछने वाला सेगमेंट है। यहाँ पे जो सवाल आते हैं मोस्टली, तो एनालिसिस करके मैं आपको बता देता हूँ कि पंजाब जीके के सवाल मोस्टली आपको बजट, इकॉनमी, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ के बारे में पूछ सकते हैं जिन्होंने अभी अभी कोई नए अवार्ड्स जीते हैं, गवर्नमेंट की स्कीम्स और पॉलिसीज़ के ऊपर सवाल पूछे जा सकते हैं, कोर्ट्स के ऊपर पूछे सवाल पूछे जा सकते हैं, जो सिख गुरुज हैं उन्होंने जो कोटेशंस कोट्स दी थी उनके ऊपर सवाल पूछे गए हैं, जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं, पंजाबी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, इवन वहाँ से भी सवाल पुटअप करे जाते हैं। लेकिन पंजाब का पेपर है तो पंजाब जीके आप एस्केप नहीं कर सकते, लाइटली नहीं ले सकते, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एनवायरनमेंट की बात करें तो एनवायरनमेंट, ये जो आप फिगर देख रहे हैं ये बेसिकली स्टैटिक एनवायरनमेंट का सेगमेंट है। स्टैटिक में किसी साल 2, किसी साल 1, किसी साल 8 और किसी साल 4 सवाल पूछे गए हैं, लेकिन करंट के वजह से फिर से ये अप्रोक्सीमेटली 10% वाली कैटेगरी में चला जाता है। एनवायरनमेंट से हर साल लगभग 10 सवाल पूछे जाते हैं और एनवायरनमेंट देखिए अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज की डेट में क्लाइमेट चेंज है, आज की डेट में ग्लोबल वार्मिंग है, हाँ, जंगल में आग लग रही है, फॉरेस्ट फायर्स हो रही हैं, तो उनकी वजह से ये हमेशा न्यूज़ में रहता है। तो आई थिंक दैट एनवायरनमेंट को अगर मैं करंट अफेयर्स के साथ एसोसिएट करूँ तो वापस इसका स्टोर जो वेटेज है वो अप्रोक्सीमेटली टेन पर टेन परसेंट वाले कैटेगरी में चला जाएगा कि अगर मैं एनवायरनमेंट में स्टैटिक प्लस करंट को ऐड कर दूं तो हर साल अप्रोक्सीमेटली 10 से ज़्यादा सवाल आपके इस सेगमेंट से पूछे जाते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अगर मैं एनालिसिस करूं एनवायरनमेंट सेक्शन का तो क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है और बहुत ही प्रोबेबल एरिया से आते हैं। जैसे अगर सपोज करो कि कोई इंटरनेशनल मीटिंग हुई है तो उसकी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर सवाल पूछ लेंगे, उस मीटिंग के ऊपर सवाल पूछ लेंगे। तो इस तरीके से प्रोबेबल एरियाज़ हैं जहाँ से आपके एनवायरनमेंट के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अपार्ट फ्रॉम अगर मैं जनरल एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज और इकोलॉजी को सेग्रीगेट करूँ तो इकोलॉजी से ज़्यादा सवाल देखेंगे rather than climate change and environment. But ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि ये इकोलॉजी से ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछेंगे, लेकिन उतना ही इंपॉर्टेंट एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज भी अपने आप बन जाता है। Pardon me, pardon me for that. Alright, now uh, if you talk about the IUCN categories and species, they are the favorite topics. IUCN categories and species, they are the favorite topics among the environment related questions. आगे चलते हैं। ये एक नया सेगमेंट ऐड हुआ है जो पिछले 2 साल में पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने पूछना चालू किया है। 2012 और 2014 में ये नहीं इंक्लूडेड था, लेकिन 2015 और 2018 के पेपर में ये डिफाइनिंग सेक्शन बन गया।
ऑलराइट, ये डिफाइनिंग सेक्शन बन गया क्योंकि छः से सात क्वेश्चंस की बाजी लग जाती है इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर। पॉलिटिकल थिंकर्स, किसी को नहीं पता कौन सा पॉलिटिकल थिंकर पूछेंगे, इस वजह से ये क्वेश्चंस अपने आप डिफिकल्ट कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं। जैसे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, if you look at the analysis, ये एक नया एमर्जिंग एरिया है, पास में नहीं पूछे जाते थे, लेकिन अभी पिछले दो बार से यू जो PPSC वो भर के यहाँ से सवाल पूछी, एक साल छः, एक साल सात, जो अपने आप में बहुत ज़्यादा नंबर है। Apart from this political thinkers बहुत सारे हैं, इसलिए कौन सा तैयार करें कौन सा नहीं, तो ये एक बहुत ही डिफिकल्ट सेगमेंट बन जाता है। किसी ने कुछ पढ़ा, अगर वहाँ से सवाल आ गया तो लक लग गया, नहीं तो हार्ड लक। ऑलराइट, कोई बुक नहीं है, कोई सजेस्टेड रीडिंग नहीं है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे we have Anuj sir as the political science optional teacher, he has a good depth and good hold over the political thinkers. So वो डिटेल में सारे थिंकर्स के बारे में आपको बताएंगे जब आप उनसे पर्सनली मिलेंगे। बट एक चीज़ देखा गया है कि सवाल मोस्टली जो स्टेब्लिश थिंकर्स हैं उनके ऊपर पूछे जाते हैं, जैसे कि Voltaire, Montesquieu, Rousseau, Rawls among others. Alright, so like this थोड़े से जो defined, well defined, well established thinkers हैं, जैसे प्लाटो, एरिस्टोटल, सोक्रेट्स हो गया, जॉन रॉल्स हो गया, रूसो हो गया, ऑलराइट, जॉन लॉक हो गया, इनके ऊपर जो सवाल हैं वो उनके आने के चांसेस ज़्यादा हैं। They are prominent political thinkers, but again defined नहीं है, तो अपने आप में ये एक चुनौती है and it's a difficult segment. Current affairs, current affairs is the most important segment. It is the the most important segment. आप लाइटली ले ही नहीं सकते करंट अफेयर्स को। एक साल जहां 40 क्वेश्चन के लगभग करंट अफेयर्स से पूछा, वहीं पिछले साल 22%, यानी this is approximately 20 to 30% of the marks in your PPSC is coming, uh, PCS examination is coming from current affairs. But again ये current affairs को अगर हम break करें तो economy के current affairs important हो जाते हैं, environment and ecology के current affairs important हो जाते हैं, उसके अलावा some political हैं, uh, polity के current affairs important हो जाते हैं। तो इस वजह से ये स्टैटिक uh, के साथ उन सब सब्जेक्ट्स के रिलेवेंस बढ़ा देता है। जैसे आपने देखा कि uh, मैंने आपको बताया अभी जी पॉलिटी का जो शेयर है वो approximately nine to ten percent static portion का है। तो करंट का अगर हम देखें तो करंट के भी अराउंड आठ से नौ क्वेश्चन ऐड हो जाते हैं, जिसकी वजह से पॉलिटी अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट बन जाता है। ऑलराइट, सिमिलरली इकोनॉमी का जो मैंने आपको बताया कि दस ग्यारह बारह सवाल पूछे जाते हैं इकोनॉमी के स्टैटिक सेक्शन से, तो दस बारह करंट में पूछ लेते हैं। जहाँ मैंने आपको स्टैटिक एनवायरनमेंट का बताया कि सात आठ क्वेश्चंस पूछते हैं आपसे, वहीं पे बारह तेरह क्वेश्चन करंट के ऐड हो जाते हैं, जो अपने आप में एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट बना देते हैं। Alright, then this is all about the analysis of the Punjab Civil Services examination paper of the past four different papers that have come across in 2012, 14, 15 and 18. Alright, अब कंक्लूड करने से पहले एक बार एनालिसिस मैं आपको बता देता हूँ जो करंट अफेयर्स का वो ये है, it is one of the heaviest component. यहाँ पे सिंपल सवाल भी पूछे जाते हैं, मॉडरेट भी पूछे जाते हैं, डिफिकल्ट भी पूछे जाते हैं। इकॉनमी एक काफ़ी हैवी कंपोनेंट रहता है करंट अफेयर्स के अंदर, बिकॉज बजट और इकोनॉमिक सर्वे ये दोनों अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बन जाते हैं करंट अफेयर्स के अंदर। पॉलिसीज़, गवर्नमेंट स्कीम्स, ये भी अपने आप में बहुत प्रोमिनेंट टॉपिक बन जाते हैं करंट अफेयर्स के अंदर। Alright, now before we conclude the session, I want to tell you about the book list, uh, that is what important books you can follow. These, this book list is only if you are not subscribing to our, uh, study material. अगर हमारे स्टडी मटेरियल के बाहर आप कुछ रेफर करते हैं तो आप इन बुक्स को रेफर कर सकते हैं, और अगर आप हमारे स्टडी मटेरियल को भी रेफर करते हैं तो भी आप ये बुक्स पढ़ सकते हैं for enrichment of your knowledge, but शायद ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे हिस्ट्री के लिए जो बताई जाती हैं बुक्स वो है ancient India by R S Sharma, old N C E R T, या न्यू एन सी ई आर टी भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। इन दोनों में से कोई सी भी एक कर दो काफ़ी है, इससे ज़्यादा आपको एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं है। If we talk about the medieval India, तो history of medieval India by Satish Chandra, old N C E R T, अगर ये कर सकते तो ठीक है, नहीं कर सकते तो new N C E R T is the replacement for these books. Alright, old N C E R T थोड़ी बल्कि हैं, न्यू एन सी ई आर टी थोड़ी सी लाइट है। A brief history of modern India by Rajiv Ahir, that is modern India के लिए स्पेक्ट्रम की book, it is one of the most important recommended text you can refer to. Geography के लिए न्यू एन सी ई आर टी के ग्यारहवीं और बारहवीं क्लास की N C E R T more than enough है, बहुत ही स्टैंडर्ड बुक्स हैं ये। इनफैक्ट आईएएस तक के एग्जामिनेशन में इसके बाहर आप चीज़ें नहीं पढ़ते। इकॉनमी के अंदर आप रमेश सिंह की इकॉनमी पढ़ सकते हैं, उसके साथ आप एन सी ई आर टी इसको सप्लीमेंट कर सकते हैं, या आप कोई भी संजीव वर्मा भी पढ़ सकते हैं, ऐसा कोई सच वो नहीं है। बट इकॉनमी एक स्टैंडर्ड बुक जरूर रखिएगा अलॉन्ग विद एनसीईआरटी। पॉलिटी अनुज सर के नोट्स हैं, या फिर आप एम लक्ष्मीकांत की बुकलेट पढ़ लो, it's one and the same thing. Environment में आप एनआईओएस का मटेरियल रेफर कर सकते हैं। साइंस में मैंने आपको बताया कि प्योरली एनसीईआरटी आपको फॉलो करनी है छठी से दसवीं क्लास की। और करंट अफेयर्स हमारे इंस्टीट्यूट के जो हैंडआउट्स हैं they are more than sufficient, या कोई भी आप रैंडम करंट अफेयर्स की वेबसाइट फॉलो कर सकते हैं। पिछले एक साल के करंट अफेयर्स आपके तैयार होने चाहिए। Alright, so I think that I have conveyed my idea about the PCS examination. इसको समझना बहुत ज़रूरी है ताकि आप अपनी तैयारी को उस तरीके से ओरिएंट कर पाएँ। Alright, so that's all I have to say about the PCS examination and my analysis of the previous four PCS examination. Thank you very much and all the very best. I was your presenter. My name is Akash, Akash Sherawat, and with this I will take your leave. Have a great day ahead. Take care and bye.